हेलो फ्रेंड्स, कई लोगों के क्वेश्चन से मुझे ये लगा कि मुझे बुक्स के बारे में आप लोगों को बता देना चाहिए। तो दोस्तों मैं मैंने कहा था कि मैं आप लोगों को बुक्स के बारे में ज़रूर बताऊंगी और उस गाइड करूंगी कि आप लोग को किस चीज़ से तैयारी करनी चाहिए। तो ये है मेरे पास ब्यूसेंट की सामान्य ज्ञान जो जीके के आपके फर्स्ट पेपर के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। ये बुक ऐसी है जिसमें जीके के बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इसमें जो आपके art फील्ड से रिलेटेड भी हैं और फर्स्ट पेपर में जो सारे सब्जेक्ट से आप इसमें देख सकते हैं। ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है और education है और संविधान के भी कुछ क्वेश्चंस हैं इसमें। तो ये पुस्तक काफ़ी अच्छी है। अगर इस पुस्तक से आप थोड़ी बहुत तैयारी करते हैं तो फर्स्ट पेपर के आपके जो टेन नंबर के क्वेश्चन हैं वो काफ़ी अच्छा होगा। देखिए जैसे भूगोल लिखा हुआ है यहाँ पे, भारत का भूगोल, फिर भारतीय संविधान, ये सब काफ़ी अच्छी पुस्तक है। ये आपको एक सामान्य ज्ञान के लिए ये पुस्तक ले लेना अच्छा होगा मेरे ख्याल से। दूसरा है हमारे भारतीय ये मूर्ति शिल्प और स्थापत्य कला। हमें भारतीय कला पढ़ना है मीनाक्षी कासलीवाल भारती की। तो ये बुक आपको काफ़ी अच्छी हेल्पफुल होगी जो हमारे आ, ये सिंधु घाटी सभ्यता और ये बुद्ध जोगी मारा ये सब विभिन्न विभिन्न जो कलाकृतियाँ हैं सबकी उसके बारे में और शुंग वंश, कुषाण वंश, विष्णुदमत पुराण, ये सारी चीज़ें इस बुक्स में काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। इसका मैं एक बार आपको वो दिखाती हूँ, इंडेक्स दिखाती हूँ, जिसमें देखिए आपको सिंधु घाटी सभ्यता, शैशुनाग और नंदन वंश और मौर्य काल, शुंग काल, कुषाण काल, आंध्र व सातवाहन काल, वाकाटक, गुप्त काल, पूर्व मध्यकाल और ये है आपका उत्तर मध्यकालीन भारत मूर्ति शिल्प और स्थापत्य कला, उड़ीसा शिल्प मंडल, बंगाल बिहार शिल्प मंडल, बुंदेलखंड शिल्प मंडल इत्यादि। ये सब चीज़ें इसमें आपको पूरी तरह से सल्तनत कालीन, मुगल कालीन सब भारतीय मूर्ति शिल्प में आधुनिक कला, परिशिष्ट संदर्भ ग्रंथ पुस्तकें, ये सब काफ़ी अच्छी पुस्तक है ये आपकी। इस पर आप फेथ कर सकते हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पुस्तक दिखाती हूँ मैं, भारतीय चित्रकला का इतिहास। ये है अविनाश बहादुर वर्मा की, जिसमें भी इसमें भी काफ़ी अच्छे से दिया हुआ है सब कुछ। इसको आप लॉन्ग चैप्टर वाइज आप पढ़ सकते हैं। इसका मैं आपको एक बार इंडेक्स दिखाती हूँ। इंडेक्स में क्या है इसके इसके इंडेक्स में आप देख सकते हैं संस्कृति तथा कला स्रोत, फिर आदिकाल की चित्रकला, गुहाओं, कंदराओं, शिलाश्रयों की चित्रकला, फिर है आपका इसमें आपके सारे मेसोजोइक, सोनजोइक युग, भारतवर्ष का आदि रूप, आदिकाल मान चित्रकला, प्रागैतिहासिक कला, पूर्व पाषाण युग, जबकि प्रागैतिहासिक इसमें नहीं दिया है, बट आपको प्रागैतिहासिक देख लेना होगा। मे भी प्रागैतिहासिक आ भी सकता है थोड़ा बहुत। तो ये आपका यहाँ पे एट पृष्ठ एट से फोर्टी वन तक ये दिया है। ये थोड़ा सा पढ़ लेने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि जो उसमें दिया है सिलेबस। ज़रूरी नहीं है कि जितना उन्होंने लिखा है उसी में से आए, वही क्वेश्चंस आए। उसमें लास्ट में उन्होंने ये भी लिखा है कि नॉट एग्जैक्टली, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि उसमें से जो लिखा है उसको अलग से नहीं पढ़ सकते, थोड़ा बहुत आप ऊपर से भी पढ़ सकते हैं। देखिए बौद्ध काल दिया हुआ है, गुफा मंदिरों की चित्रकला पाँचवीं ईस्वी से सात सौ ईस्वी तक का है, ठीक है। मध्यकाल की चित्रकला पोथियों की कला है जो तोमर वंश, चौहान वंश, परमार वंश, चंदेल वंश, सिसोदिया वंश, ये सब पुस्तकें हैं। मुगल काल की चित्रकला दरबारी, ये पंद्रह सौ पचास से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक की कला है ये। फिर राजस्थानी राजपूत चित्रकला, इसका तो आना ही आना है। फिर पहाड़ी चित्रकला, नारी सुषमा, ये आपको आना ही आना है। फिर आधुनिक कला की चित्रकला जो आप कॉन्टेम्पररी art कहते हैं वो भी आएगा ही आएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये है, ये है इस पुस्तक का, ये विषय सूची हो गई, इसका इंडेक्स हो गया, ये पुस्तक आपकी हो गई, हमने बता दिया। फिर समकालीन भारतीय कला ममता चतुर्वेदी की है, इसमें भी लगभग यही सब चीज़ें हैं, ठीक है। इसका भी इंडेक्स आपको एक बार दिखाती हूँ, इसके इंडेक्स में देखिए, मैं इसलिए ये वीडियो बना रही हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चन आए से कि कौन सी पुस्तक पढ़नी चाहिए। तो दोस्तों सारी पुस्तकें अच्छी होती हैं, आपको लेने के ऊपर डिपेंड करता है। ये देखिए इसमें समकालीन कला की पूरा पीठिका है, इसमें सारी चीज़ें समकालीन दी हुई हैं, ठीक है। फिर है भारत की कला का क्रमिक विकास कैसे हुआ, भारत की कला किस तरह से विकसित हुई थी। फिर आधुनिक भारतीय कला एवं कलाकार, ये हो गया बंगाल स्कूल, बंगाल स्कूल प्रयोग धर्म प्रवृत्ति, यूरोपीय प्रवृत्तियों का प्रभाव तथा प्रमुख कलाकार समूह, समकालीन प्रमुख भारतीय चित्रकार, समकालीन भारतीय मूर्तिकला एवं मूर्तिकला, ठीक है। तो समकालीन समसामयिक शताब्दी में भारतीय कला, राजस्थान की समसामयिक कला, संदर्भ ग्रंथ, ठीक है। तो ये हो गया। इसमें चित्र सूची में भी देखिए दिया हुआ है सारा कुछ, राजा रवि वर्मा, मोहम्मद अब्दुल रहमान चुगताई, अमृता शेरगिल। आपको एक तरह से ये लास्ट में चित्र भी देखने को मिल जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों, ये है चित्र इसमें दिए हैं पीछे। तो ये आप, ये पुस्तक भी काफ़ी हेल्पफुल होगी। ये एक अगर आप ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो ये U G C NET J R F के लिए दृश्य कला का द्वितीय प्रश्न पत्र के लिए एम वसीम की है। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाती है ये पुस्तक। इसमें आपने, इसमें आपको सारी चीज़ें एक तरफ से आपको मिल जाएगी। इसमें ये है कि एक, ये आपकी net jrf के भी यूज़ में आ जाएगी। इसमें भारतीय चित्रकला की शैलियाँ, विज्ञापन कला से लेके ग्राफिक डिज़ाइन, कंप्यूटर और सारी चीज़ें हैं। भारतीय चित्रकला की शैलियाँ, भारतीय चित्र शैली, मुगल चित्र शैली, पहाड़ी चित्र शैली, आधुनिक भारतीय चित्रकला, सारे का ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें बना रखा है इन्होंने। काफ़ी अच्छी पुस्तक है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। भारतीय कलाकार, भारतीय यूरोपीय प्रवृत्ति, शास्त्रीय कला, पुनरुत्थान, सत्रहवीं शताब्दी से अठारहवीं शती की चित्रकला। कुछ इसमें पाश्चात्य भी है। पाश्चात्य इस Kvs के एग्ज़ाम में एग्जैक्ट नहीं पढ़ना है, परंतु पाश्चात्य आपको पढ़ना होगा। net jrf की तैयारी अगर आप कर रहे हो, tgt pgt में भी एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, उसमें सिलेबस में नहीं दिया है परंतु क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आते हैं, ठीक है। तो ये भी बुक हो गई। एक आपको और भी अच्छी बुक दिखाती हूँ, भारतीय कला विलास, भारतीय चित्रकला का विवेचन, आर ए अग्रवाल की है। ये भी इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड है जो इंडियन आर्ट art की की है। ये है आर एस अग्रवाल की कला विलास। इसकी भी मैं विषय वो दिखाती हूँ, इंडेक्स सूची दिखाती हूँ। देखिए इसकी इंडेक्स क्या है, प्रागैतिहासिक कला, प्रागैतिहासिक कला, जोगी मारा गुफा दिया है, बौद्ध चित्रकला दिया हुआ है, मध्यकालीन जो भी इसमें दिया, दक्षिणी चित्र, मध्य भारतीय चित्रशैली, राजस्थानी चित्रशैली, मुगल चित्रशैली, पहाड़ी चित्रशैली, आधुनिक कला, कंपनी शैली, कालीघाट शैली, पुनर्, ये सारा कुछ लोक कला, चित्र, षडंग, नायिका छवि। दोस्तों आप मेरे वीडियो से परेशान मत होइएगा, मैं आपका मार्गदर्शन ही कर रही हूँ इससे। अगर आपको देखनी है सारी पुस्तक तो एक बार आप इसको देख सकते हैं। ये पुस्तक इसमें बहुत ही अच्छे से लिखा हुआ है, देखिए फिगर वाइज और कैसे बुद्ध की ये अजंता के सारी पुस्तकें सारा कुछ दिया हुआ है इसमें, आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये आपके काफ़ी हेल्पफुल होगा। ये मार्केट में ये पुस्तक मिल जाती है, ठीक है। तो देख देखते हैं, ये है आधुनिक चित्रकला का इतिहास। ये है आपके रवि साखलकर की, ये वेस्टर्न वेस्टर्न की बुक है ये। ये Kvs में इसका सिलेबस नहीं है, परंतु ये आप net jrf और tgt pgt के लिए इसकी तैयारी कर सकते हैं और भी एग्ज़ाम्स में ये आता है। तो इसका Kvs के लिए एग्जैक्ट आपके लिए नहीं बता रही हूँ, ये और भी जो tgt pgt की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बता रही हूँ। दोस्तों इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें आ, मैं ये सबके लिए है ये, तो एक बार मैं इसके बारे में भी बता दूंगी। देखिए आधुनिक चित्रकला के पूर्व पीठिका, नवशास्त्रीयतावाद, रोमांसवाद, तिलकवाद, विजय प्रभाववाद माने इसका इंडेक्स में ऐसे दिया हुआ है। काफ़ी अच्छी पुस्तक है, इसमें बहुत ही डिटेल में हिंदी लैंग्वेज में अगर आपको पढ़ना है तो बहुत अच्छी पुस्तक है ये। सारे फाववाद, घनवाद, अभिव्यंजनावाद, फिर उसके बाद आपको कुछ प्रमुख भविष्यवाद, भंवरवाद, ये सब चीज़ें, दादावाद या अतियथार्थवाद, इसका बहुत ही डिटेल में इन्होंने अच्छे से दिया हुआ है। कुछ छापे चित्रकार हैं, ठीक, सहज सिद्ध चित्रकार, अमेरिकी कला, मैक्सिकन कला इत्यादि, ये सब कलाकार, आधुनिक कला। तो ये भी पुस्तक काफ़ी अच्छी है दोस्तों। अगर आपको छोटा मोटा ऐसे पढ़ना हो, जैसे छोटा मोटा टेक्निकल अगर पढ़ना हो, तो एक ये भी पुस्तक है किरण प्रदीप की। हालांकि इस पुस्तक में मतलब बहुत ही लाइट क्वेश्चन दिए हैं, परंतु आप इसको भी पढ़ सकते हैं। ये शॉर्ट में कम मेहनत में आपको छोटे से छोटे चैप्टर इसके बनाए हैं।
इसमें प्रागैतिहासिक अजंता, पाल शैली, अपभ्रंश शैली, राजस्थानी शैली, मुगल शैली, दक्षिण पहाड़ी शैली, ये पुस्तक एक्स्ट्रा में जैसे आप रख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं कि मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है इस तरह की पुस्तकें रखने में, अगर थोड़ी बहुत आपको इसमें भी हेल्प हो जाएगी। इसमें बहुत ही शॉर्ट में चीज़ें दी हैं और इनकी किरण प्रदीप की आकृति टू है, एक आकृति थ्री है, ये इंडियन art की है। इसको मैं उतना नहीं पढ़ती दोस्तों, बट है ये पुस्तकें भी हैं। ये आकृति वन में है सृजन के मूलाधार, इसमें टेक्निकल क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं। इसके इंडेक्स में मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे ये दिया है यूनिट वन में simple study definition of meaning of art element and of painting, जैसे रेखा, ये सारी चीज़ें हैं। यूनिट प्रिंसिपल ऑफ कंपोजिशन है, सारा हिंदी में दिया हुआ है इसमें। यहाँ पे इंग्लिश में इंडेक्स है बट हिंदी में दिया हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। मीडियम एंड टेक्निक है, ये अच्छी पुस्तक है इसके लिए, मीडियम एंड टेक्निक्स के लिए। इंडियन फोक आर्ट्स के भी बारे में छोटा मोटा छोटा छोटा बहुत ही छोटा चैप्टर है बट लिखा हुआ है, अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको पढ़ सकते हैं। समर्पण पुस्तक परिचय, लेखिका परिचय, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। कलागत तत्व सिद्धांत, माध्यम और तकनीकी प्रविधियाँ, भारतीय लोक कला, लघु उत्तरीय प्रश्न भी दिए हैं, अति लघु भी दिए हैं, वन लाइन क्वेश्चंस भी, मॉडल पेपर भी है इसमें, तो आप इसको भी मंगा सकते हैं। विस्तृत विषय सूची इसका दिया हुआ है, आपको देख दिखा सकती हूँ। रूप का कैसे है, फिर रेखा का, मतलब एक एक हेडिंग भी इन्होंने विस्तृत विषय सूची में बना रखा है। ये क्वेश्चन भी है, ये किरण प्रदीप की है, सृजन के मूलाधार, ठीक है। और ये भारतीय चित्रकला मूर्तिकला का इतिहास, ये है आपकी आ, ममता चतुर्वेदी की है आई थिंक, मैं ये देखती हूँ, मैं रीता प्रताप की है, सॉरी ये रीता प्रताप की है, ये राजस्थान पब्लिकेशन से है। ये पुस्तक भी बहुत अच्छी है, ये इसमें आपको न, इसमें सारी चीज़ें इसके हम इंडेक्स दिखाती हूँ, विषय प्रवेश, कलाकार, इसमें सारा वो जो दिया हुआ है, आप इस पुस्तक को ले सकते हैं। ये पुस्तक मैं रिकमेंड करूँगी, ठीक है। आदिकाल की चित्रकला, इसमें चित्रकला का उद्गम और ये सारी चीज़ें, प्रागैतिहासिक कला, पूर्व रायगढ़, भीमबेटका, मंदसौर, होशंगाबाद, आदमगढ़, ये सब हैं। और बौद्ध कालीन चित्रकला, बौद्ध चित्रकला के बारे में सब कुछ दिया हुआ है, पचास से सात सौ इसी तरह। ये Kvs के पूरे सिलेबस को ये कवर करता है, dsssb के भी कवर सिलेबस को कवर करता है। मध्यकाल की चित्रकला, मुगल काल की चित्रकला हो गई आपकी, और राजस्थानी चित्रकला, पहाड़ी चित्रकला, आधुनिक चित्रकला, मूर्तिकला, ये हो गया आपका। इसमें इन्होंने चित्र भी बन चित्र सूची भी दे रखी है। ये पुस्तक काफ़ी अच्छी है, ठीक है, तो इसको आप ले सकते हैं। इसमें इंडियन हिस्ट्री जो लघु ये मिनिएचर पेंटिंग्स के सारे बहुत ही अच्छे से दिए हुए हैं इसमें। ये देखिए आप अकबर कालीन पोथी चित्र बहुत ही डिटेल में दिया है, इसको पढ़ सकते हैं। बट यही है कि इसमें टाइम बहुत लगेगा। अब आपको अपने हिसाब से पुस्तक चूज़ करना है कि आपको क्या पढ़ना है। आधुनिक चित्रकला ये है वेस्टर्न की, गिरिराज किशोर की। ये आपको इस dsssb में तो नहीं पढ़ना है, इसमें पॉल सेजान और ये सब चीज़ें हैं, कांडिस की है, कृष्णर है, परंतु ये पुस्तक भी अच्छी है। फिर है विज्ञापन के लिए, छोटा मोटा विज्ञापन का भी ये पढ़ सकते हैं, विज्ञापन तकनीकी एवं सिद्धांत नरेंद्र सिंह यादव की पुस्तक है, ये मैं रिकमेंड कर सकती हूँ आपको। और नेक्स्ट ये सौंदर्य शास्त्र है जो एस्थेटिक्स के रूप में आता है, ये है आपका ममता चतुर्वेदी की पुस्तक विज्ञापन सौंदर्य शास्त्र की। इसमें भी काफ़ी अच्छे से दिया। एक मम, एक सौंदर्य शास्त्र है उनका रवि, सॉरी उनकी है, मुझे नाम तो अभी याद नहीं आ रहा है, बट वाजपेयी जी की है एक पुस्तक सौंदर्य शास्त्र, वो भी काफ़ी अच्छी है, बट ममता चतुर्वेदी की पुस्तक काफ़ी अच्छी है, इसमें बहुत ही अच्छे से दिया है पुनरुत्थान और शास्त्रीय युग और अंग ब्रिटिश। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आपका सौंदर्य शास्त्र। एक पुस्तक आपको मॉडर्न के लिए मैं बताऊंगी, आधुनिक भारतीय चित्रकला गिरिराज किशोर की है। ये भी वही सारी चीज़ें इसमें मॉडर्न है, इसमें नाथद्वारा और सारी चीज़ें हैं, बंगाल पुनरुत्थान है, नई दिशाएं हैं, संक्रांति के अन्य अग्रदूत हैं, और राजधानियाँ प्रवृत्तियाँ प्रमुख कलाकार प्रगतिशील सारे ग्रुप्स भी दिए हैं, अन्य प्रमुख कलाकार हैं तैयब मेहता, आधुनिक भारतीय। तो ये हो गई आपकी, ये आपके लिए हो गया, ये हो गया आधुनिक भारतीय चित्रकला के लिए ये पुस्तक हो गई। ठीक है, ये एक पुस्तक है दोस्तों, भारत की समकालीन कला एक परिप्रेक्ष्य प्राणनाथ मागो के, प्राणनाथ मागो ललित कला के सदस्य रह चुके हैं, तो उन्होंने यहाँ की सारी कलाओं के बारे में बताया। बहुत ही बढ़िया है ये पुस्तक। कला का सार, कला के समकालीन और आधुनिकता, भारतीय पृष्ठभूमि, आरंभिक युगांतरकारी घटनाएं, स्वतंत्रता पूर्व की कला प्रवृत्तियाँ, बंगाल शैली और विविध प्रकृति, ये सारी चीज़ें इसमें हैं, आप इसको देख सकते हैं। ये पुस्तक भी बहुत ही आपको helpful होगी। लोक कलाएं की खोज एक 1980 के दशक के भारतीय कला परिदृश्य, विविध कला रूपों और कला, भारत के कुछ महत्वपूर्ण समकालीन कलाकार, आज की कला, काफ़ी अच्छी पुस्तक है ये, इसमें कोई डाउट, डाउट नहीं है। इस पुस्तक में पूरे चित्र कलरफुल दिए हुए हैं, आपको समझने में भी काफ़ी इजी होगा। ये पुस्तक आपको बहुत ही helpful हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट पुस्तक देखते हैं, भारतीय कला संस्कृति के प्रति। ये पुस्तक आप ले सकते हैं, बट अभी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। ये भारतीय चित्रकला शिव शिव राम मूर्ति, आप इसको भी ले सकते हैं। ये तो net jrf और इन सब चीज़ों के लिए, क्योंकि net में ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं इससे जुड़े हुए, आप इसको ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गई आपकी सारी पुस्तकें और ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए तो आपके पास मार्केट में बहुत सी पुस्तकें अवेलेबल होंगी, तो आप इस तरह के बुक्स को ले सकते हैं। तो दोस्तों मेरे वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा अगर आपको अच्छी लगी है तो। और अगर आपने अभी तक मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, bye bye, thank you for watching my video.